हेलो अब्रीवन आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज के स्वीडियों में जो कॉश्चन डिसक्स कर रहे हैं वो से यह सायर नेट दिसमबर 2017 में बुचा गया था ठीक है कॉश्चन पार्ट बीका कुश्चन और कुश्चन बहुत सिंपल कुश्चन है ठीक है युनिफ बी युनिफॉर्मिली कंट्यूनियस इन्होंने बोलाए कि यह जो मैप फंक्शन है वह युनिफॉर्मिल कंट्यूनियस है इसके अंदर तो आपको चार अप्शन दे रखें दिन में से कोई एक ही करेंट है कि फिर लिमिट एक्स देंस जिरू फंक्शन एक्स और लिमिट लिए इस पर एक रिजल्ट होता है उसी रिजल्ट को फॉलो करेंगे और आज दर आपको मिल जाएगा बहुत ही सिंपल कोशिन था है कि हमें क्या दे रखा है फंक्शन हमें कैसे दे रखा है कि जीरू से इंफिनिटी उपने इंटर्वल से आर में जा रहा है अब इस इंट है कि मैं यह अगर कोइं फंक्शन दिनीकांति होता है कि तो जो given limits होती है उनकी उस पर वो function क्या होना चाहिए दोनो exist होते finitely तो देखो अगर आप इस function में x में यह आपका function है ना यह आपका function है आप limit पूट करोगे x के पर जिस पर 0 तो 0 आपको finite मान सकते हो तो 0 पे तो finite देगा 0 पूट करोगे तो आपको finite देगा लेकिन आप जब infinity पूट करोगे तो वह आपको finite नहीं देगा ठीक तो उसी पर ही question पूझा है इन्होंने यह result मैंने लिखा है तो जब आप options पर नॉजर डालोगे तो पहला option यह बोला limit x tends to 0 fx और limit x to infinity fx दोनों exist करेंगे जो दोनों नहीं करेंगे पहला करेंगा दूसरा नहीं करेंगा अब दूसरा option में बोला limit x tends to 0 function x exist but limit x tends to infinity fx need not exist तो यह true हो जाएगा need not बोले इसी प्रकार से यह किया बोले तीसरा तीसरा भी गलत हो जाएगा कि need not exist पहले एक्जिस्ट नहीं करेंगा दूसरा गलत चौथा बोले दोनों में से कोई भी नहीं करेंगा तो यह भी गलत option 2 आपका क्या हो जाएगा true चला जाएगा जाएगा